दोस्तों, दिया जलाने के बाद हम इन्हें बेकार समझकर फेंक देते हैं, पर आज मैं ऐसा उपाय बताऊंगी जिनका इस्तेमाल आप साल भर तक करेंगे और दियों को भूल कर भी नहीं फेंकेंगे। तो चलिए आज हम बताते हैं इन दियों को आप कैसे इस्तेमाल में ला सकते हैं। तो सबसे पहले ये हमारे पास कुछ दिए हैं, इनकी बत्ती को हम निकाल कर अलग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और ज़रा भी यूज़फुल लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। सभी बत्तियों को निकालने के बाद हम एक बर्तन में एक गिलास गुनगुना पानी लेंगे। इसके अंदर डालेंगे एक चम्मच सर्फ और इसमें इन दियों को डाल देंगे। गुनगुना पानी है तो इसमें लगा तेल आसानी से साफ़ हो जाता है। एक बार और हम साफ़ पानी से धुल लेंगे और धुलने के बाद ये देखिए दियों को मैंने थोड़ी देर पाँच मिनट के लिए धूप में रख दिया था तो ये सूख गए हैं। इन दियों को पॉलिथीन बैग में लपेट के रख देंगे और एक एक दिए का इस्तेमाल कैसे करना है वो आगे मैं आपको बताती हूँ। तो ये लिया है मैंने बीम। थोड़े बीम जब डब्बे में रह जाते हैं तो बर्तन धुलते समय इधर उधर बिखरते हैं, वे वेस्ट होते हैं, तो इसका इस्तेमाल हम इस तरह से कर सकते हैं। बीम को दिए में ऐसे दबा दबा कर भरेंगे जिससे ये अच्छे से जम जाए और ये निकले नहीं। इस तरह से ऊपर से चिकना कर लेंगे और इन्हें हम सूखने के लिए रख देंगे। ये देखिए, इसका इस्तेमाल कैसे करना है आगे आपके साथ शेयर करूंगी, तब तक मैं दूसरा तरीका बताती हूँ। तो ये लिया है मैंने गमले वाली मिट्टी है जिसमें रेत मिला होता है। इसके अंदर हम डालेंगे एक चम्मच सर्फ और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गमले वाली मिट्टी है तो थोड़ी हल्की गीली है, अगर सूखी मिट्टी है तो उसमें एक चम्मच पानी डाल दीजिए और इस तरह से तैयार कर लीजिए। अब हम दिया लेंगे और मिट्टी को इस तरीके से भरेंगे। मिट्टी को अंगूठे से दबाते जाएंगे जिससे ये दिए में अच्छी तरह से बैठ जाए और वो ठोस हो जाए। ज़रूरत पड़े तो एक दो बूंद पानी डाल दीजिए जिससे ये अच्छे से सेट हो जाए। तो देखिए, इसको भी मैंने ऊपर से चिकना कर लिया है। अब हम इसे सूखने के लिए रख देते हैं। फ्रेंड्स, तीन तरीका बताऊंगी, जो आपको अच्छा लगे उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो ये है तीसरा तरीका। एक बाउल लेंगे और इसके अंदर हम डालेंगे दो चम्मच सर्फ, दो चम्मच बेकिंग सोडा, जिसे खाने वाला सोडा भी बोलते हैं, हर किचन में मौजूद होता है ये। एक चम्मच इसके अंदर पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ये कुछ इस तरह का दिखेगा, दरदरा सा। इनको हम दिए के अंदर भरेंगे और चम्मच से दबाते जाएंगे। तो देखिए, अच्छे से दबा दबा कर इसको मैंने भर लिया है और ये एकदम ठोस से हो गए हैं और थोड़ी देर बाद ये जम से जाएंगे। इन्हें पलट कर हम चेक कर लेंगे, बिल्कुल भी ये नहीं गिर रहे हैं।
कुछ घरों में बर्तन धोने के लिए सर्फ का इस्तेमाल होता है तो कुछ जगह विम का इस्तेमाल होता है और कुछ जगह मिट्टी और सर्फ का। तो मैंने तीनों तरीका बताया है। एक दिए का इस्तेमाल आप 15 से 20 दिन तक कर सकते हैं। ये मेरा इस्तेमाल किया हुआ दिया है, किचन में डेली इसका इस्तेमाल करती हूँ।
और
ये लीजिए, सादे दिए का भी इस्तेमाल कैसे करना है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी।
लोहे।
लोहे का तवा सभी घरों में होता है और उन्हें साफ करना बहुत ही मुश्किल होता है, तो बहुत आसान तरीका है। आप इस तरह से दिए बना लीजिए और थोड़ा सा तवे को हल्का गर्म कर लीजिए। गर्म करने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डालेंगे, एक चम्मच। अब हम ये बीम वाला दिया लेंगे और इसे हम इस तरह से पलट कर रगड़ेंगे। पानी अगर सूख जाता है तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इस तरह से रगड़ते जाएंगे। किसी भी ईंट, ब्रश या स्क्रबर की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ना ही किसी हार्पिक्स या केमिकल की। थोड़ी देर में तवा एकदम अच्छे से साफ हो जाता है। धीरे-धीरे तवा साफ होने लगा है। ये देखिए, किनारे की तरफ भी हम थोड़ा सा और रगड़ लेते हैं जिससे किनारे की तरफ भी अच्छे से साफ हो जाए। तवा साफ करने के बाद दिए को थोड़ा सा पानी से साफ करके उसे उल्टा करके रख दीजिए, जिससे अच्छे से सूख जाए और दोबारा इस्तेमाल में आप ला सकें। इस तरीके से सादे दिए का भी इस्तेमाल करके आप तवा साफ कर सकते हैं, ईंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस तरीके से आप मिट्टी वाले दिए का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे तो ऐसे बनाकर रख लीजिए या सर्फ वाले। तो चलिए अब हम तवे को धुलकर दिखाते हैं ये कितना साफ हुआ है। तो ये देखिए, इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से तवा साफ कर सकते हैं। तवे में बहुत अच्छी चमक आ गई है। इस तरीके से आप दिए का इस्तेमाल बखूबी अपने किचन के लिए कर सकते हैं। तीनों तरीकों में से कौन सा तरीका आपको ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। धन्यवाद।